बुक स्टाट स्पीक मा तमारा बध्थानू स्वागत छे। वार्तानू शिर्षक छे सुन्दर घर। वार्तानू वाचन असावरी दोशी वार्ता माटे आभार महराष्ट राज्य पाठ्य पुस्तक निर्मिती मंडल पुणे। रजानो दिवस हतो सुधा रेखानी बेनपणी हती। आजे सुधा तेने घेर जवानी हती। सवारे नव आगे सुधा रेखाने घेर पोची गई। रेखा तो सुधानी राजोईनेज उभी हती। रेखाये सुधाने आनन थी कईू। आव सुधा आव। तुँ आवी हुँ खूब राजी थाई। घरमा रेखाना बाबापुजी हता। सुधाये तेमने वंदन करिया। बाबापुजी खुश थाया। रेखा एक नाना घरमा रेती थी। ते खूब चोक्खु हतु। आगला ओरडामा एक हिचको हतो। तेना पर तेओ बेठा अनेवातो करवा लागया। पण सुधानी आखो भारे चकोर हती। तेने तो ओरडामा बद्धु जोईली दु। फुलदानीमा सुन्दर फुलो हत खूणामा रमकडानू नानू कबाट हतु। तेमा जुदी-जुदी जातना रमकडा सरस्रिते गोठवेला हता। दिवाल पर छबियो एक सरखी हार मा टांगीती। बिजा खूणामा काचना बारणा वालू एक कबाट हतु। तेमा पुस्तो को सरस्रिते गोठवेला हता। एक खानामा नाना पुस्तको हता बिजामा मोटा। वारतानी सुन्दर चोपडियो पन हती। सुधा बोली उठी। कबाटमा केवी मज्जानी चोपडियो छे। बाए रेखा ने रसोडामा बोलावी। रेखा अंदर गई, सुधा माटे चा अने नास्तो लईने पाचियावी। सुधा ये रेखा सामे जोय। तेने जोय। के कप्रका भी खूब चोखा हता। सुधा रेखा ने के तारू घर तो साचेच चोखु चट छे। मने खूब गम रेखा हसी ने बोली। हूँ दररोज सवारे, टेबल, कुरसी औने कबाट साफ करू छू। मारी बाप पलंग पर चाधर पाथरे। चाधर मा एकपण सळ होय। ए एमने नो गमे। मारा बापु जी पुस्तो को बराबर गोठवे। आम आमें बद्धा जेक भी जाने मदद करिये। पची तो घर चोख कुछ रेने। पची सुधा घेर गई। तेने तेनी बा ने रेखाना चोखा घर नी वात करी। ते बोली। बा आपणे पन रेखाना घर जेव। आपणु घर चोखु राक्सू। सुधा ना बा बापु जी राजी थया। एमनो घर पण सुन् पर जरूर आउजो, यूट्यूब पर अने अलग-अलग पॉड्कास्टिंग चैनल्स पर तो मढ़िये पाचा, बाई-बाई